मेवात जिले में बहत्तर घंटे से कोई नया केस सामने नहीं आया है। मेवात जिले के लिए राहत की खबर है। आपको बता दें कि हरियाणा के मुस्लिम बाहुल्य जिला नूंह मेवात भले ही कोरोना वायरस केसों की संख्या सत्तावन हो गई हो, लेकिन पिछले तीन दिन रविवार, सोमवार और मंगलवार को कोई नया केस सामने नहीं आया है। हालाँकि सत्तावन में से Nalhar medical college isolation part में भर्ती 26 लोगों को पूरी तरह स्वस्थ होने के कारण डिस्चार्ज किया जा चुका है। मंगलवार को तीन मरीज डिस्चार्ज किए गए, जिनमें महबूब पचपन आंध्र प्रदेश, सोहराब सत्तर वर्षीय सिरौली, कुर्सी पैंतालीस वर्षीय सिद्धरावत ठीक होकर लौटे हैं। अब एक्टिव केसों की संख्या इकतीस रह गई है। डिप्टी सीएमओ ने कहा है कि ठीक होने वाले तबलीगी जमात से संबंध रखते हैं। 26 स्वस्थ हुए लोगों को मालव गांव शमसुद्दीन हॉस्टल में एकांतवास में 14 दिन तक एहतियात के तौर पर रखा गया है। देश के कई राज्यों के अलावा विदेश के कई लोग स्वस्थ होने वाले लोगों में शामिल हैं। विदेशी ठीक मरीजों को शमसुद्दीन हॉस्टल में रखा गया है। आपको बता दें कि नलहड़ मेडिकल कॉलेज में जिन पॉजिटिव मरीजों का इलाज चल रहा था, पॉजिटिव महिलाओं की संख्या अब चार है। जिन लोगों को छुट्टी मिली उनमें केरल, साउथ अफ्रीका, श्रीलंका, जम्मू कश्मीर, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश इत्यादि के रहने वाले बताए जा रहे हैं। आपको बता दें कि नूंह मेवात जिले में करीब तेईस सौ बानवे लोगों को सर्विलांस पर रखा गया है, जिनमें से 380 लोगों का सर्विलांस पीरियड पूरा हो चुका है। अब सर्विलांस पर 2012 लोग रखे गए हैं। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग ने अब तक 1502 लोगों के सैंपल लेकर जांच के लिए पीजीआई रोहतक व गुरुग्राम के एक निजी लैब में भेजे हैं, जिनमें से 1305 की रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है तथा सत्तावन की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। Deputy CMO Nuh doctor Arvind Kumar ने पत्रकारों को बताया कि जिले में इकतीस केस एक्टिव हैं, तेईस मरीजों को अब तक नलहड़ मेडिकल कॉलेज से छुट्टी दे दी गई है। अभी भी करीब 140 केसों की रिपोर्ट आना बकाया है। उन्होंने बताया कि नलहड़ मेडिकल कॉलेज तथा अलाफिया सामान्य अस्पताल मांडीखेड़ा में कुल मिलाकर 31 लोग आइसोलेशन वार्ड में इस समय भर्ती हैं। बहत्तर घंटे में कोई नया केस सामने नहीं आने से वास्तव में राहत देने वाली खबर है। स्वास्थ्य विभाग के साथ साथ इलाके के लोगों के लिए राहत इन नतीजों से मिलना लाजमी है। आप देख रहे हैं लियाकत अली पत्रकार की रिपोर्ट। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और रोजाना देखते रहिएगा मेवात जिले की छोटी बड़ी ताज़ा खबरें।
अब तक हमारे लगभग ढाई हज़ार के लगभग लोग ऐसे हैं जो सर्वेलेंस पे थे। सैंपल हमने लगभग चौदह सौ बत्तीस लिए हैं।
उनमें से बहत्तर सैंपल ऐसे हैं जो अभी रिपोर्ट आनी बाकी है। पिछले दो दिन में जितनी भी रिपोर्टें आई हैं सारी की सारी नेगेटिव आई हैं। और एक अच्छी खबर ये है कि हमारे कुल मिलाकर तेईस मरीज़ जो नल्लड़ में दाखिल थे वो डिस्चार्ज हो गए हैं ठीक होकर। उनको इस बेसिस पर डिस्चार्ज किया गया है कि उनकी दो रिपोर्टें लगातार नेगेटिव आई हैं। वो हमारे पास जो बाहर के राज्यों के थे, जमाती थे मोस्टली सारे के सारे, तो मालम में रखे हैं और जो दूसरे देश के थे वो पल्ला में रखे हैं। तो तेईस मरीज़ हमारे ठीक हो गए हैं। अब कुल मिलाकर हमारे पास चौंतीस कोविड एक्टिव पेशेंट हैं, जो एक राहत भरी खबर है। चौदह सौ बत्तीस टोटल सैंपल लिए गए हैं, तेरह सौ तीन की रिपोर्ट नेगेटिव है, सत्तावन सत्तावन की पॉजिटिव है और बहत्तर ऐसे सैंपल हैं जिनकी रिपोर्ट आज शाम तक आने की संभावना है।
तो सर लगातार तीन दिन कोई केस नहीं आया कितनी राहत महसूस आज के बाद कर रहे हैं?
ये अच्छी बात है मेवात वासियों के लिए और हमारे लिए भी।